jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। कक्षा आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं बोर्ड परीक्षा के लिए जल्द जारी होगा प्रोग्राम। कक्षा आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं की बोर्ड परीक्षा होगी। राज्य निर्वाचन आयोग ने Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक को परीक्षा लेने की अनुमति दे दी है। इस संबंध में बुधवार को जैक को आयोग का पत्र मिल गया है। आयोग से अनुमति मिलने के साथ ही जैक ने परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी है। बता दें, तीनों बोर्ड परीक्षा को लेकर एक दो दिनों में प्रोग्राम जारी कर दिया जाएगा। परीक्षा ग्यारह मई से पहले ले ली जाएगी। परीक्षा तीन या चार मई से शुरू हो सकती है। बता दें, तीनों परीक्षाओं को मिलाकर लगभग तेरह लाख परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल होंगे। कक्षा आठवीं में पाँच लाख पच्चीस हज़ार, वहीं नौवीं में चार लाख पचास हज़ार, वहीं ग्यारहवीं में साढ़े तीन लाख परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल होंगे। प्रवासी कामगारों के लिए गुमला में खुला सहायता केंद्र। प्रवासी श्रमिकों और कामगारों के लिए Jharkhand के गुमला में safe and responsible migration initiative केंद्र का शुभारंभ किया गया। यह केंद्र जिला श्रम एवं रोजगार कार्यक्रम के तत्वावधान में जिला स्तरीय सहायता प्रकोष्ठ के रूप में तथा जिला श्रम एवं रोजगार अधिकारी के पर्यवेक्षण में कार्य करेगा। इसके जरिए गुमला के अंदर अंतर्राज्यीय प्रवासियों और उनके परिवारों की पहचान की जाएगी ताकि ऐसे श्रमिकों एवं कामगारों की सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित की जा सके। यह कार्य उपायुक्त और अन्य अधिकारियों के साथ समन्वय स्थापित कर किया जाएगा। पलामू में भीषण सड़क हादसा। पलामू के मेदिनीनगर पांकी मुख्य पथ के जमुने शिव मंदिर के पास गुरुवार सुबह करीब साढ़े सात बजे हाईवा की चपेट में आने से स्कूटी सवार एक महिला की मौत हो गई। बता दें, नीलांबर पीताम्बर थाना क्षेत्र के जुरू ग्राम निवासी कमेश प्रसाद गुप्ता की 35 वर्षीय पत्नी बसंती देवी स्कूटी से अपने बच्चों को जुमना देवी गुरु गोविंद सिंह पब्लिक स्कूल छोड़ने गई थी। बच्चे को स्कूल से छोड़कर लौट रही थी। इसी दौरान पीछे से आ रहे हाईवा ने महिला को रौंद दिया। महिला की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। गोड्डा डीसी भोर सिंह यादव पर दर्ज होगा मुकदमा। Jharkhand राज्य खाद्य आयोग ने गोड्डा डीसी भोर सिंह यादव पर मुकदमा करने का आदेश दिया है। यह आदेश 18 अप्रैल को Jharkhand राज्य खाद्य आयोग की आंतरिक बैठक में दिया गया। बैठक की अध्यक्षता आयोग के अध्यक्ष हिमांशु शेखर चौधरी ने की। आयोग की आंतरिक बैठक का मिनट भी जारी हुआ है। बता दें, इनके अनुसार 25 नवंबर 2021 को Jharkhand राज्य खाद्य आयोग के अध्यक्ष हिमांशु शेखर चौधरी ने गोड्डा जिले का भ्रमण किया था। वहां सुंदर पहाड़ी प्रखंड के स्थल निरीक्षण के दौरान उन्होंने नमक एवं चीनी के वितरण एवं रखरखाव में अनियमितता पाई थी।
गिरिडीह में नामांकन करने पहुँचे मुखिया प्रत्याशी के समर्थकों ने लगाए देश विरोधी नारे। Jharkhand में पंचायत चुनाव के लिए प्रत्याशी नामांकन कर रहे हैं। बता दें, गिरिडीह के गांडे में नामांकन को लेकर बुधवार को डोकीडीह पंचायत के मुखिया प्रत्याशी साकिर हुसैन के समर्थकों द्वारा पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगाए गए। समर्थकों द्वारा नारा लगाने का वीडियो सोशल मीडिया में बुधवार की देर रात को वायरल हुआ। यह नारा प्रखंड परिषद के मुख्य गेट के समक्ष लगाए जा रहे थे। नारेबाजी के समय पुलिस प्रशासन भी मौजूद था। Jharkhand में गर्मी से मिलेगी राहत। भीषण गर्मी से राहत मिलने की संभावना है। मौसम केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार बारिश के आसार हैं। 21 और 22 अप्रैल को राजधानी वासियों को गर्मी से राहत मिल सकती है। गुरुवार को आसमान में आंशिक बादल छाया रह सकता है। मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश की भी संभावना है। वहीं 22 अप्रैल को एक दो बार गर्जन के साथ हल्की बारिश की संभावना है। अनुवादक बनकर कमाए प्रति पाठ्यक्रम पैंतीस सौ रुपये। ए आई सी टी ई ने तकनीकी विषयों में उन्नीस ऑनलाइन कोर्स के तहत बारह क्षेत्रीय भाषाओं में अनुवाद के लिए शिक्षकों व पीजी विद्यार्थियों की तलाश शुरू की है। ए एन आई सी टी अध्यक्ष प्रोफेसर अनिल डी ने राज्य के उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग को पत्र भेजकर अनुवाद के लिए विश्वविद्यालय व उच्च शिक्षण संस्थानों से शिक्षकों व पीजी विद्यार्थियों को शामिल कराने की बात कही है। अध्यक्ष ने कहा है कि एक घंटे के ऑनलाइन कोर्स का एक भाषा में अनुवाद करने पर अनुवादक को प्रति पाठ्यक्रम पैंतीस सौ रुपये मिलेंगे। गिरिडीह मुखिया प्रत्याशी साकिर हुसैन समेत तीन गिरफ्तार। Jharkhand पंचायत चुनाव के लिए नामांकन कराने से पहले गिरिडीह जिले के गांडे प्रखंड की डोकीडीह पंचायत के मुखिया पद के प्रत्याशी साकिर हुसैन के समर्थकों के द्वारा देश विरोधी नारे लगाए जाने का वीडियो सोशल मीडिया में खूब वायरल हो रहा है। हालाँकि वीडियो बुधवार की दोपहर का है, लेकिन देर रात को यह वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हुआ। बता दें, वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस प्रशासन ने मामले को गंभीरता से लेते हुए देर रात को छापेमारी अभियान चलाया और मुखिया पद के प्रत्याशी साकिर हुसैन समेत तीन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। धनबाद में अवैध खदान धंसी। धनबाद जिले के चिरकुंडा एरिया में डुमरी जोड़ा में अवैध उत्खनन के कारण बाबू डंगाल चांच में खदान धंस गई। इसमें कई लोगों के दबे होने की आशंका है। उधर सरायकेला जिला के कांड्रा थाना अंतर्गत रतनपुर स्थित Neelachal iron and power limited company में बुधवार की मध्य रात्रि आठ से दस की संख्या में चोरों ने धावा बोला और चोरी करने के दौरान एक सिक्योरिटी गार्ड को भी गोली मार दी है। ऊर्जा और पर्यावरण संरक्षण मामले में Jharkhand पिछड़ा। Jharkhand को ऊर्जा और पर्यावरण संरक्षण प्रयास के मामले में पूरे देश में छब्बीसवां स्थान मिला है। नीति आयोग के state energy and climate index round एक की गणना में यह नतीजा निकला है। बड़े राज्यों की श्रेणी में सोलहवां स्थान मिला है। नीति आयोग ने राज्यों में ऊर्जा और पर्यावरण संरक्षण की दिशा में किए गए प्रयासों का अध्ययन कराया है।
कुल छह पैरामीटर पर सत्ताईस इंडिकेटर तैयार किए गए हैं और इसकी गणना कर राज्यों की रिपोर्ट तैयार की गई है। बता दें, इसके तहत पहले स्थान पर गुजरात है। भौगोलिक व क्षेत्रफल के आधार पर राज्यों की श्रेणी तय की गई है। लालू यादव की जमानत पर कल होगी सुनवाई। चारा घोटाला के डोरंडा कोषागार मामले में सजा याफ्ता राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद की ओर से दायर जमानत याचिका पर 22 अप्रैल को सुनवाई होगी। अदालत के आदेश के आलोक में सीबीआई की ओर से बुधवार को Jharkhand हाईकोर्ट में शपथ पत्र दायर किया गया। बताया जाता है कि सीबीआई ने अपने जवाब में कहा है कि इस मामले में लालू प्रसाद की आधी सजा अब तक पूरी नहीं हुई है। वैसी स्थिति में उन्हें जमानत दिया जाना उचित नहीं होगा। Jharkhand बिजली विभाग की मनमानी से उपभोक्ताओं को नहीं मिल रहा सब्सिडी का लाभ। बिजली विभाग की मनमानी से उपभोक्ता त्रस्त हैं। हर महीने 10 से 15 दिन की देरी से बिल मिलने के कारण उन्हें सब्सिडी से वंचित होना पड़ रहा है। नियमानुसार अगर विभाग बिल दे तो एक महीने में 400 यूनिट तक बिजली खपत करने वालों को सब्सिडी मिलेगी। इसकी घोषणा Jharkhand सरकार ने की है। बता दें, अप्रैल 2022 से यह योजना लागू हो गई है। इससे अधिक खपत करने वाले उपभोक्ताओं को छः रुपया पच्चीस पैसा प्रति यूनिट की दर से बिजली बिल का भुगतान करना होगा। नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज रद्द करने की मांग। जान देंगे जमीन नहीं देंगे, जल जंगल जमीन हमारा है, इस नारे के साथ गुरुवार को Jharkhand के लातेहार जिले के नेतरहाट के सत्याग्रह स्थल टुटुआ पानी से नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज को रद्द कराने की मांग को लेकर केंद्रीय जन संघर्ष समिति लातेहार गुमला के बैनर तले राज्य भवन के लिए पद यात्रा शुरू हुई। इस पद यात्रा को केंद्रीय जनसंघर्ष के सबसे बुजुर्ग साथी पंचानवे वर्षीय एमानुएल एवं मगदली कुजूर, डोमिनिका मिंज, खाजोमुद्दीन खान, बलराम प्रसाद साहू समेत अन्य आंदोलनकारियों को माला पहनाकर एवं झंडा दिखाकर रवाना किया गया। टाटा स्टील में सफल आश्रित अभ्यर्थियों की होगी नियुक्ति। टाटा स्टील निबंधित कर्मचारी आश्रित बहाली परीक्षा के सफल अभ्यर्थियों की नियुक्ति 16 मई से आरंभ होगी। नियुक्ति होने वाले अभ्यर्थी सीधे एन एस सात ग्रेड में बहाल हो सकेंगे। बता दें 2010 तक हुई इन बहालियों में सभी की नियुक्ति एन एस वन में होती थी। वैसे अभ्यर्थियों को प्रोन्नति के लिए पाँच से दस साल तक का इंतजार करना पड़ता था, जो डिप्लोमा इंजीनियरिंग करके आते थे। अब ऐसे अभ्यर्थियों को सीधे एन एस सात ग्रेड में नियुक्ति होने का अवसर मिलेगा। नौकरी के नाम पर ठगी करने वाला अपनी शादी से पहले चढ़ा पुलिस के हत्थे। धनबाद के भोईफोड़ मंदिर में जनेऊ कराने आए गोविंदपुर गोरतोपा निवासी सोनू कुमार तिवारी अपनी शादी के दो दिन पहले पुलिस के हत्थे चढ़ गया। बताया जाता है कि आधा दर्जन लोगों ने नौकरी के नाम पर ठगी करने के आरोप में पकड़कर फजीहत शुरू कर दी।
इस पर सोनू ने सौ नंबर डायल कर खुद को नेवी का अधिकारी बता पुलिस को हड़का कर बुला लिया। पुलिस को समझ में आ गया कि सोनू फर्जी नेवी अधिकारी है तो उसे उठाकर सराय ठेला थाना ले गई। यहाँ पूछताछ में पता चला कि सोनू ने कई लोगों से मैथन ओपी क्षेत्र में कोल्ड स्टोरेज कंपनी में नौकरी लगाने के नाम पर ठगी की है। उसने कई लोगों को आरा भी भेजा था। इसके बाद मैथन ओपी पुलिस को बुलाकर उसके हवाले कर दिया। धन्यवाद।